Hello what's up guys my name is Binod Bahadur Thapa. आज हम इस वीडियो में देखेंगे infinite scrolling in React JS. जी हाँ गाइस, तो आप देख सकते हो तो आप देख सकते हो ऑलरेडी गाइस मैंने एक वेबसाइट बनाया जहाँ पे कुछ कार्ड्स है मेरे पास एंड आप देख सकते हो जानबूझ के मैंने नंबर रखा वन टू थ्री फोर, ये यूनिक है, एपीआई से हमें मिल रहा है सब कुछ। एंड आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा ये जो हाइट स्क्रॉल का दिखाई दे रहा है गाइस, वो देखिए कितना बड़ा है, जो एम्प्टी स्पेस है वो बहुत ही कम है। द मोमेंट मैं नीचे टच करूंगा मुझे स्टार्टिंग में सिर्फ नौ ही कार्ड्स दिखाई देंगे। द मोमेंट मैं नीचे टच करते हुए देखो गाइस ऑटोमेटिक ऊपर चला गया एंड इसकी जो हाइट वो कम हो गई, इट मीन्स कि और डेटा लोड हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब देखो गाइस नौ दूनी अठारह होता है, जैसे ही अठारह के बाद मैं वापस टच करूंगा वापस ऊपर चला गया, मुझे और एक्स्ट्रा नौ डेटा दिखाई देगा, फिर वापस टच करूंगा वापस एक्स्ट्रा। तो गाइस ये आपका इन्फिनिटी स्क्रोलिंग है। इसका मतलब ये कि यूजर को जितना दिखाना स्टार्टिंग में बस उतना ही दिखेगा एंड जैसे जैसे स्क्रॉल करेगा डेटा आएगा। एंड यहाँ पे लोडिंग एनिमेशन भी जो गाइस एक्चुअली एपीआई बहुत ही ज़्यादा फास्ट है तो लोडिंग एनिमेशन आपको दिख नहीं रहा। सो बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Source Code बिल्कुल फ्री में मैं अपने वेबसाइट पे प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। तो गाइस बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, उससे पहले अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर दीजिएगा। नेक्स्ट टारगेट सिक्स लाख सब्सक्राइबर है एंड रिएक्ट के ऊपर ऑलरेडी कंप्लीट वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, रिएक्ट कोर्स, इसको भी जरूर चेकआउट कीजिएगा। ऑलराइट गाइस, तो देखिए मैं अपने वीएस कोड एडिटर पे आता हूँ एंड मैंने ऑलरेडी अपना जो रिएक्ट का एप्लीकेशन उसको इंस्टॉल कर रखा है, ठीक है। तो गाइस आप देख सकते हो कि मेरा ये होम पेज है, then we have our loading का पेज, देन मूवी का कार्ड है, यहाँ पे मूवी का कंपोनेंट है and then app dot C S S and then index dot C S S and ये मेरा app dot J S X file है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा जो ये app dot J S X file है, मैं यहाँ पे होम को कॉल कर रहा हूँ सिंपल, ठीक है। And here I my home component folder के अंदर सिंपल सा, ठीक है। एंड मैंने जानबूझ के एकदम बेसिक कोड जो है ना उसको मैंने लिख के रखा ताकि ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो आप लोगों को बताने में, direct straight to the point. जहाँ पे सिंपल आप देख सकते हो we have our API and यहाँ पे एपीआई का बहुत ही बड़ा हाथ, इतना ध्यान में रखिएगा आप, ठीक है। एपीआई आपका बहुत जरूरी जिसमें लिमिट भी हो एंड देन पेज के नंबर्स भी हो, तो वो मैंने यहाँ पे गेट की यूजिंग फेच एपीआई, ठीक है। आप चाहो तो एक्सियोस यूज़ कर सकते हो। एंड देन गाइस सिंपली इस मुझे जो भी रिस्पॉन्स मिला उसको जेसन में कन्वर्ट की, डेटा मुझे मिल गया। एंड वो जो मेरा डेटा है, मेरा जो यूज स्टेट की मदद से जो मैंने स्टेट वेरिएबल क्रिएट की थी कार्ड, उसमें मैंने उसको स्टोर कर दिया। ऑब्वियसली ये अपडेटेड फंक्शन है, उसमें अगर मैं ये डेटा पास कर दूंगा तो कार्ड का करंट डेटा मेरा ये हो गया, ठीक है। एंड देन यूज इफेक्ट में मैंने गाइस इसको कॉल कर रखा है। एंड फर्स्ट टाइम जब भी आप पेज को लोड करोगे with the help of this dependency array, वो एक ही बार रन करेगा, सिंपल है। एंड ये जो डेटा है कार्ड, इसमें मुझे पूरा डेटा मिल रहा होता है। ये जो डेटा है इसको मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो गाइस मुझे ये नौ डेटा आ रहा है, क्योंकि मैंने लिमिट कितनी रखी है यहाँ पे सिर्फ नौ रखी है। मुझे इस तरीके से ये डेटा आ रहा है। और ये जो डेटा मुझे मिल रहा है वो एरे के फॉर्मेट में है, एरे ऑफ एन ऑब्जेक्ट है कि नहीं। तो मैंने क्या किया, एक मूवी कंपोनेंट बनाई हुई है, ठीक है। आप देख सकते हो ये मेरा एक कंपोनेंट है, मूवी कंपोनेंट, उसमें मैंने वो डेटा पास कर दी। कौन सी डेटा गाइस, ये वाली डेटा, ये जो मेरा कार्ड का एरे है ना, ये मैंने पास कर दिया। अब मैं जब चलता हूँ मेरे मूवी कंपोनेंट पे, तो आप देख सकते हो मूवी कंपोनेंट में मैंने क्या की विद द हेल्प ऑफ, देखो गाइस पहले तो ये जो मेरा कार्ड का डेटा है ना, आ, ये जो मेरा डेटा है दिस वन, ये जो डेटा है ये वाला कार्ड का डेटा जो उसको मैंने गेट किया यहाँ पे, ठीक है। एंड मैंने मैप मेथड चला दी simple one by one data दिखाने के लिए। एंड देन रिटर्न में मैंने एक और कंपोनेंट को कॉल किया मूवी कार्ड, जिसमें मैंने यूनिक आईडी देना रहता तो की दे दी। एंड देन उसमें मेरा ये जो करंट वैल्यू में सारी डेटा मुझे वन बाय वन मिलती है, तो मूवी कार्ड पे मैंने उसको पास कर दी। एंड देन मूवी कार्ड के अंदर सिंपल ये देखो मेरा पैराग्राफ आईडी, ये मेरा बॉडी एंड देन ये टाइटल, ये तो सिंपल खाली 150 और 15 वर्ड्स दिखाने के लिए कुछ वो ऐसा है, तो कुछ वो इस तरीके से आपको दिखाई दे रहा है सिंपल, ठीक है। यहाँ तक कुछ भी नहीं गाइस, बहुत बेसिक है। अगर इतना भी अगर आपको नहीं आता तो आई हाईली रिकमेंड ये जो complete React JS tutorial in Hindi with five projects है, या जो मेरा रिएक्ट का प्लेलिस्ट है, इसको एक बार जरूर चेकआउट कीजिए, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है ये, ठीक है। वंस अब इतना जब हो गया तो गाइस मुझे क्या चाहिए होगा ना, स्टार्टिंग में तो सिर्फ नौ ही डेटा दिखेगा, लेकिन मेरे इस एपीआई के पास बहुत सारे डेटा है। तो मैं क्या चाहूँगा ना, मेरा ये जो स्क्रॉल दिखाई दे रहा है स्क्रॉल बार, जब ये मेरा एकदम बॉटम वाला ये जो एक छोटा सा एरो आपको दिखता है उसको जब ऐसे टच कर देगा ना, तो मुझे बाकी के एक्स्ट्रा नौ डेटा भी दिखाना है, ठीक इसी के नीचे। एंड जब जब मैं ऊपर जाके इसको टच करूंगा वापस उसका जो नेक्स्ट नाइन डेटा है वो मुझे दिखाना है। ये आपका इन्फिनिट स्क्रोलिंग है, राइट। तो गाइस अब हम उसको कैसे गेट कर सकते हैं, देखिए बहुत ही ज़्यादा सिंपल। उसके लिए हमें ये स्क्रॉल जो है उसके साथ खेलना पड़ेगा, स्क्रॉल इवेंट के साथ, ठीक है। तो देखिए मैं आपको एक सिंपल रूल बता देता हूँ जल्दी से, है कि नहीं। तो मैं होम पे चल रहा हूँ सिंपल, ठीक है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। मुझे एक और यूज इफेक्ट लगेगा, क्योंकि जब जब यूजर स्क्रॉल करेगा स्क्रॉल, मुझे एक इवेंट को फायर करना है, राइट। जब जब इसको हम करेंगे स्क्रॉल, एक इवेंट फायर करना है ऑब्वियसली, तभी तो पता चलेगा यूजर ने टच किया या नहीं, एकदम बॉटम में ऐसे लेके आया या नहीं, ठीक है। तो देखो कैसे मैं यहाँ पे चलता हूँ, सिंपल एक और यूज इफेक्ट हम लेते हैं, ठीक है। एंड गाइस प्लीज़ अगर आपको ये use effect hooks and all नहीं मालूम तो रिएक्ट प्लेलिस्ट जरूर चेकआउट कीजिएगा, या टॉप पे जो वीडियो देख सकते हो कंप्लीट हुक्स के बारे में बताया वो भी जरूर देख लीजिएगा। तो गाइस देखो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, and that is window dot add event listener and type. अब ऑब्वियसली आपको स्क्रॉल जब भी करेगा कोई तब, एंड यहाँ पे लिसनर में बेसिकली आपको फंक्शन का नाम पास करना है। So let let's go with handle infinite, आप लिख दीजिए कुछ भी लिख सकते हो गाइस, फंक्शन का नाम ही है infinite scroll, ठीक है। सो दिस इज इट, ये मैंने रखा एंड ऑब्वियसली यूज इफेक्ट है, तो यहाँ पे बस first time this is it, ठीक है। तो इस तरीके से हो गया मेरा। अब ये जो मेरा हैंडल infinite scroll है, मुझे इसको क्या करना है गाइस, डिफाइन करना है, ठीक है। तो हम चलते हैं यहाँ पे फैट एरो फंक्शन वाला अप्रोच अपनाएंगे एंड या दिस इज इट, परफेक्ट, ठीक है। तो मैं गाइस यहाँ पे क्या करने वाला गाइस, यहाँ पे एज इट इज इसको मैं रख देता हूँ, एसिंक फंक्शन बनाते हैं हम इसको।
ठीक है, ताकि कोई एरर हो तो उसको हम गेट कर सके। एंड यहाँ पे ट्राई कैच चल देते हैं, सिंपल सा ट्राई कैच, परफेक्ट, ठीक है। एंड यहाँ पे अगर कुछ भी एरर आए तो पकड़ लो, बस एरर दिखा दो, सिंपल, ठीक है। इसके अंदर गाइस देखो मैं आपको बताता हूँ, फिलहाल इसको एज इट इज ही रखो। मैं यहाँ पे चलता हूँ, फंड आप समझो, हाँ यहाँ पे क्या हो रहा है। ये जो बार आपको दिखाई दे रहा है, ये जब इसको करेगा टच इस पॉइंट को, लेकिन अब आपको पता कैसे चलेगा कि ये जो इस यूजर इस ये जो बार है उसको यहाँ पे टच कर रहा है। तो उसके लिए सबसे पहले हमें क्या चाहिए, सबसे पहले मुझे ये चाहिए कि मेरा ये जो पेज है, ठीक है, बेसिकली मेरा ये जो वेब पेज है, ये कंप्लीट मेरा वेब पेज है, इसमें टोटल डेटा कितना है। ऑब्वियसली देखो यहाँ से लेके यहाँ तक जो भी दिख रहा है ये मेरा कंप्लीट एक डेटा है, लेकिन जब मैं फर्स्ट टाइम लोड करता हूँ तो यूजर को वो नहीं दिखता है। जब मैं स्क्रॉल करके पूरा मेरा ये वर्टिकल स्क्रॉल जब यहाँ पे टच होता तब वो मुझे दिखाई दे रहा है। तो मुझे कंप्लीट मेरे वेब पेज का जो हाइट है वो मुझे चाहिए, ठीक है। एंड मैं बताना चाहूँगा ऑलरेडी मैंने Source Code में प्रोवाइड करने वाला, तो यहाँ पे देखिए अगर कंप्लीट आपको चाहिए होगा, so we have a document dot document elements dot scroll height returns the height of the entire documents. ये मेरा एंटायर डॉक्यूमेंट है, this is my entire document, ठीक है। तो गाइस आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे console dot log scroll height and वो जो डेटा मैंने पास कर दिया, ठीक है। तो कंट्रोल एस सेव करता हूँ, मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड एक और कंसोल है उसको मैं हटा रहा हूँ। तो अब मैं अगर यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा तो गाइस आप देखना कि मुझे मेरा स्क्रॉल हाइट आ रहा है। देखो ये जब कितना भी मैं स्क्रॉल कर लूँगा ना कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि मेरा डेटा फिक्स है, that is one double five nine, मतलब मेरे कंप्लीट वेब पेज का डेटा मुझे मिल गया। लिस्ट ऑफ कार्ड से लेके बॉटम तक इतना उसका हाइट है। अब मुझे क्या चाहिए गाइस, अब मुझे ये चाहिए कि ये जो विंडो जो अभी आपको दिखाई दे रहा है लिस्ट ऑफ कार्ड से लेके ये जो आ, मेरा सिक्स्थ नंबर का ये जो डी ओ से लेके यहाँ तक जो ये एम ए जी तक दिख रहा है, ये मेरा एक्चुअल व्यूएबल एरिया है जो मैं फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ। एंड उसके बाद तो जो मैं स्क्रॉल करूँगा वो अलग। तो मुझे सबसे पहले ये चाहिए कि यूज़र को जो दिखाई दे रहा है उसका हाइट क्या है। तो वो जो अगर हाइट आपको पता लगाना हो तो गाइस आप देख सकते हो window dot inner height returns the inner height of the window, the height of the browser windows viewport, inner height of the window, ठीक है। एंड यहाँ पे मैं बहुत अच्छे से लिखा है the inner height of the window is the height of the viewable area of the web page which is the height of the browser windows viewport. तो आप देख सकते हो मैंने इनर हाइट भी यहाँ पे रख दिया है। अब मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ रिफ्रेश करता हूँ, थोड़ा सा मैं करूँगा तो आप देखना ये जो दो वैल्यूज है बोथ आर सेम, ये ऑलवेज सेम रहेगा क्योंकि मुझे जो स्क्रीन दिखाई दे रहा है वो ऑलवेज सेम ही है, राइट। एंड जो हम मेरा वेब पेज का जो पूरा कंप्लीट जो कंटेंट है, जो हाइट है वो भी सेम है।
सो इनर हाइट मेरा 1051 है एंड मेरा कंप्लीट पेज का जो हाइट है वो 1559 है। अब बस मुझे क्या चाहिए कि यूज़र जब इस तरीके से स्क्रॉल करके यहाँ पे आएगा तो मुझे कैसे पता चलेगा कि यूज़र ने टच कर दिया। मुझे अब इतना पता है कि ये जो कंप्लीट यूज़र को नीचे आना पड़ेगा कितना हाइट 1559, एंड ये जो कंप्लीट अभी आपको दिखाई दे रहा है उसकी हाइट कितनी है 1059। तो अब यूज़र जब नीचे नीचे स्क्रॉल करेगा तो वो अब मुझे पता लगाना है, ठीक है। एंड वो हम पता लगा सकते हैं with the help of document dot document element dot scroll top, इसकी मदद से। तो इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ, तो आप देख सकते हो गाइस इसको भी मैंने कंसोल डॉट लॉग के अंदर रख दिया है। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको रिफ्रेश करूँगा, ठीक है, तो अभी आप देखो स्क्रॉल टॉप की जो वैल्यू 392 है, एक सेकेंड मैंने ऑलरेडी उसको कर रखा था। अब देखिए अभी कुछ डेटा नहीं, मैं थोड़ा सा स्क्रॉल करूंगा तो आप देखना ये जो दो वैल्यू वो तो सेम है, राइट, लेकिन ये जो स्क्रॉल टॉप है उसकी वैल्यू बढ़ गई है। अब मैं एकदम बॉटम पे आऊँगा लेकिन मैं टच नहीं करूंगा, एकदम बॉटम पे आने वाला हूँ। तो अब आप ध्यान से देखना कि मेरी ये जो इनर हाइट है, जो ये मेरा व्यूएबल एरिया है, लाइक फ्रॉम ये, ये जो भी आपको ये जो कंटेंट दिख रहा है मॉलेस्टेड से लेके यहाँ तक, उसका तो ऑलवेज सेम है 1051, लेकिन मैंने वर्टिकली कितना स्क्रॉल किया नीचे वो मुझे मिलता with the help of scroll top, आप देख सकते हो 497। अब आपको एक जादू दिखाऊं मैं, ध्यान से देखना, ये जो मेरा 497 है प्लस ये जो 1051 है, अगर मैं प्लस करता हूँ कितना मिलता है मुझे 1548। एंड जो मेरा स्क्रॉल का हाइट है, जो मेरा एक्चुअल वेब पेज की हाइट है, मतलब 1559। तो अब आप देख रहे हो गाइस कि इनर हाइट अगर स्क्रॉल टॉप इन दोनों को अगर मैं प्लस कर दूं या इन दोनों की वैल्यू जब भी एक पिक्सल या दो पिक्सल से ज़्यादा हो जाएगी, किससे, अगर स्क्रॉल हाइट से, इट मीन्स कि मैंने इसको टच कर दिया है। आप खुद देखो ना, टोटल है 1559, मैंने इसको टच नहीं किया, मैं जस्ट टच कर दूंगा ना, ये देखो मैंने टच कर दी, सो इट्स अ 508 एंड यहाँ पे 51, तो कितना हो गया 1559। ऑसम, देखा गाइस कितना मस्त था ना ये। ये देखो, तो ये देखो कितना मिल रहा है वन ट्रिप डबल फाइव नाइन, एंड हमारा स्क्रॉल हाइट कितना है 1559। तो इन दोनों की वैल्यू जब इक्वल हो जाएगी या बड़ा ग्रेटर होगा बाय 1 पिक्सल या 2 पिक्सल स्क्रॉल हाइट से, इट मीन्स कि मैंने यहाँ पे इसको टच कर दिया, तब मुझे और एक्स्ट्रा डेटा को लोड करना है। सिंपल ये लॉजिक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट लॉजिक है। वन से लॉजिक मिल गया मीन्स अब आप कहीं पे भी इसको अटैच कर सकते हो, यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो देखो गाइस किस तरीके से मैं करूंगा। अगर मेरा ये जो है विंडो डॉट इनर हाइट, ठीक है, इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ, यहाँ पे पेस्ट प्लस इसको नहीं रखना है, एंड ये जो पार्ट है इसको मैं कर रहा हूँ कॉपी, ठीक है, यहाँ पे कर देता हूँ मैं paste, and then guys simply आप प्लस वन कर दीजिए, क्योंकि समटाइम्स ब्राउजर एकदम एग्जैक्टली यू नो दोनों का प्लस इक्वल टू उसके बराबर नहीं हुआ तो, ठीक है। तो आप देख सकते हो इन दोनों को प्लस करके और सिर्फ एक पिक्सल मैंने ऐड कर दिया। अगर वो कंडीशन ट्रू होता है तो मुझे एक्स्ट्रा डेटा को जो है लोड करना है, सिंपल, दिस इज इट। ये मेरा फंडा बन गया, इतना ज़्यादा ईजी। एंड अब बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। मुझे एक्चुअली इसको इफ़ के अंदर ऐड करना था, मैं यहाँ पे चलता हूँ इस तरीके से, इफ़ है ना, ये अगर होता है ट्रू तो अब गाइस मुझे यहाँ पे पेज को एक से इंक्रीज करना। आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने बाय डिफॉल्ट एक डिफॉल्ट वैल्यू रखा है पेज का वन, तो मैं यहाँ पे चलूँगा, ठीक है। सो कॉन्स्ट, अब मैं यहाँ पे एक और क्रिएट कर लेता हूँ कॉन्स्ट, आप लिख दीजिए page and then page simple page set page कर देता हूँ, will be equal to use state, ठीक है। एंड ऑब्वियसली यहाँ पे बाय डिफॉल्ट एक वैल्यू आप रख दीजिए वन, चाहो तो आप इसको अलग वैल्यू भी रख सकते हो। तो ये जो मेरा सेट पेज होगा, यहाँ पे मैं चलूँगा, my set page will be equal to, अब मुझे उसमें वन प्लस करना है, ठीक है। तो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा गाइस, यहाँ पे आप पेज नहीं लिख सकते, सिंपल है, प्रीव्यूज आपको लिखना पड़ता है प्लस वन। इट मीन्स कि जो अब ये पेज था वन, अब वो जैसे ही वो कंडीशन ट्रू होगा तो उसकी वैल्यू एक से बढ़ के पेज हो जाएगा टू। जब पेज हो जाएगा टू, इट मीन्स कि मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी फिलहाल सिर्फ नौ डेटा दिख रहा है, पेज टू में मुझे नौ से दस से लेके अठारह तक का डेटा दिखाई देगा और एक्स्ट्रा नाइन कार्ड्स मुझे दिखाई देंगे। तो मैं क्या करना चाहता हूँ गाइस, उसको सिर्फ रिप्लेस नहीं करना चाहता, मैं एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ यहाँ पे। एंड मैं जैसे यहाँ पे करता हूँ तो आप देख सकते हो कि गाइस मुझे कुछ दिख नहीं रहा है, ठीक है। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, वो इसलिए नहीं दिखाई दे रहा है क्योंकि ये जो मेरा यूज इफेक्ट है यहाँ पे, ठीक है, जहाँ पे मैं डेटा गेट कर रहा हूँ वहाँ पे अगर मैं बोल दूंगा कि पेज नंबर होता है चेंज, तो उसको आप रिफ्लेक्ट कर देना, ठीक है। अभी आप देख सकते हो गाइस मुझे कुछ भी डेटा यहाँ पे नहीं दिख रहा था, बट अब दिख रहा है रिफ्रेश करते ही। एंड यहाँ पे वन से लेके नौ तक है, ये देखो गाइस, देखा पूरा 99 आके गायब हो गया वो, जो कि सही नहीं है। तो अब हमें क्या चाहिए, मैं चाहूँगा यहाँ पे जाना, ठीक है, सेट का डेटा जो है एज इट इज़, मैं चाहूँगा कि मेरा जो प्रीवियस डेटा था, ध्यान से देखना आगे ना, प्रीवियस डेटा बोलने से अब वापस यहाँ पे भी सेम वही है, ये तो मेरा एरे है ना, एरे रखना जरूरी है। तो मेरा जो प्रीवियस डेटा है कॉमा एंड इतना याद रखो, आपको स्प्रेड ऑपरेटर यूज करना रहता है, इट मीन्स कि previous data as it is रहेगा एंड अब जो न्यू डेटा आ रहा है उसको भी उसके साथ ऐड कर दो, दिस इज इट. इसका मतलब ये है सिंपल सा, ठीक है। इतना मैंने कर दिया है, मैं इसको एक बार रिफ्रेश करना चाहूँगा। अब आप देख सकते हो कि टोटल नौ डेटा है। ये देखो गाइस, थोड़ा सा हम नीचे आते ही आपको कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। तो गाइस अब मैं इसको कर देता हूँ रिफ्रेश। मैं एक बार थोड़ा सा, ये देखो गाइस प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि सभी के सभी डेटा मुझे एक साथ मिल गए, ठीक है। एंड uh, मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, नाउ आपको यहाँ पे ये जो फंक्शन है उसको क्लीन करना है, जैसे हम एक बार कर लेते इसको। सो, मैं यहाँ पे चलता हूँ, simple return clean up function बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। एंड बस आपको बस इस तरीके से लिखना है, इतना कुछ हाई फाई नहीं है। विंडो डॉट अब रिमूव इवेंट लिसनर में ये जो आपका स्क्रोल है ठीक है, क्योंकि वो प्रॉब्लम आ रहा है ना वहाँ पे, ठीक है। स्क्रॉल एंड ये जो फंक्शन है कॉपी एंड then paste. अब आप ध्यान से देखना। तो गाइस इसको मैं कर दूंगा रिफ्रेश। द मोमेंट मैं नीचे आता हूँ, ओ माय गॉड, ये ऑटोमेटिक ऊपर जा रहा है। एंड I think guys मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, यहाँ पे गड़बड़ की है हमने। ये ये जो स्क्रॉल टॉप है इसको कॉपी करूँगा मैं, क्योंकि ये थोड़ी यहाँ पे होगा, राइट। एंड ये जो स्क्रॉल हाइट है वो होगा यहाँ पे, है कि नहीं? आपको फंडा पता चल गया। मेन लॉजिक ही यही है आज इस वीडियो का। दैट मीन्स कि जब भी इक्वल टू या एक पिक्सल ज़्यादा रहा या उससे बड़ा रहा, इट मीन्स हमने टच कर दिया है। मैं नेक्स्ट पेज को ऐड कर रहा हूँ। एंड ऐड हम कैसे करते हैं यहाँ पे मैंने दिखा दिया है। एंड ये जो पेज का काउंट को कैसे इंक्रीज करना है वो भी हमने यहाँ पे देख लिया है। तो अब यहाँ पे चलना चाहूँगा, इसको रिफ्रेश करूँगा, ध्यान से देखना थोड़ा सा, मैं अब देखना, एंड बूम गाइस, ये देखो परफेक्ट, राइट। एंड मैं वो जो स्टार्टिंग में आपको दिखाना चाहता था वो भी दिखा देता हूँ कि अगर ये डेटा सिर्फ एज इट इज़ यहाँ पे रहता था, ठीक है, अब मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ तो ध्यान से देखना, जैसे मैं यहाँ पे टच करूँगा, बूम गाइस, ये देखो मेरा डेटा चेंज हो गया, 19 से लेके अट्ठा ट्वेंटी सेवन तक आ रहा है। ये देखो, फिर देखा आपने 46 से लेके देखा क्या हो रहा था। तो हमें क्या चाहिए था कि भाई जो डेटा है ठीक है, लेकिन जो नेक्स्ट पेज का डेटा आ रहा है जस्ट उसके साथ उसके नीचे उसको ऐड कर दो, ये था उसका मतलब। मेरा काम हो गया। अब जस्ट गाइस हमें क्या करना है, यहाँ पे loading effect लगाना है एंड वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, मैं आपको बताना चाहता हूँ, ठीक है। आ, मेरे पास ऑलरेडी लोडिंग का एक पेज है, मैंने आपको ऑलरेडी दिखाया, देखिए सिंपल सा लोडिंग का पेज है। यहाँ पे यहाँ पे हम चलते हैं कॉन्स्ट, ठीक है, हमें पता तो चले ना पेज को कब लोड कराना है, कब loading effect नहीं दिखाना है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ इस तरीके से loading and then set loading आपको करना है, ठीक है, equal to use state and या बस गाइस इतना ही करना है एंड इनिशियल डेटा ट्रू करो। तो अब मुझे क्या करना है गाइस, ये जो मेरा पर्टिकुलर पोर्शन है, ठीक है, यहाँ पे मुझे डेटा मिल चुका होता है। तो जब मुझे डेटा मिल ही चुका है तो मैं फॉल्स कर देता हूँ ना, किस लिए लोडिंग दिखाना। वहीं अब इसको मैं कॉपी करूँगा एंड ये जो मेरा पर्टिकुलर पोर्शन है यहाँ पे सिर्फ हम कंडीशन चेक करें एंड ये जब तक ये कंडीशन ट्रू नहीं हो जाता है मुझे वो जो एनिमेशन है वो दिखाना है। इट मीन्स कि सेट लोडिंग को अभी मैंने ट्रू कर दिया है यहाँ पे एंड वंस ये पेज लोड हो जाएगा, यहाँ पे जब डेटा आएगा वापस से तो वापस वो फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। एंड अभी जो लोडिंग है मैं यहाँ पे चलता हूँ, आप लोगों को दिखाता हूँ मेरा ये जो लोडिंग, ठीक है, कंट्रोल एस सेव कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं चल, ये देखिएगा इस लोडिंग, ये देखिए ये वाला इफेक्ट है, लेकिन वो मुझे टॉप पे थोड़ी दिखाना है, वो मुझे बॉटम पे दिखाना है एंड तब दिखाना होगा जब मेरी ये जो लोडिंग है वो होगी ट्रू। दिस इज इट. अब जब ये मेरी लोडिंग होगी ट्रू तब दिखाना है। And let me tell you guys, ये एक सेकेंड, ये अब अब आपको दिखेगा, तो गाइस आप देख सकते हो कि बहुत कम समय के लिए दिखता है एंड में प्रॉब्लम है कि ये देखो थोड़ी देर के लिए आया था। प्रॉब्लम ये है ना कि ये जो एपीआई है गाइस वो इतना सिंपल एपीआई कि बहुत सुपर फास्ट लोड हो रहा है। अगर आपका एपीआई बहुत यूज़ है, बहुत बड़ा है एंड वो टाइम लेता है थोड़ा, तो आपको loading effect बहुत ईजिली वहाँ पे दिखाई देगा। So yeah guys this is it. आज इस वीडियो के लिए इतने। Source code मैं आपको अपने वेबसाइट पे प्रोवाइड करा दूंगा एंड I hope आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। एंड वंस अगेन गाइस ये जो आपको बताया ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पर ध्यान जरूर दीजिएगा। सो गाइस आपको आज का वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना। इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। अभी तक अगर आपने मेरे ऑसम चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys thank you so much, take care.
一江水弯弯。